नमस्कार दोस्तों, सुरेन-हिंदी-क्लास में आज हम विजयदेव-नारायण-साही को पढ़ते हैं। विजयदेव-नारायण-साही जी नई कविता के प्रमुख कवि हैं, असिस्टेंट-प्रोफेसर हिंदी के पाठ्यक्रम में भी शामिल हैं। विजयदेव-नारायण-साही जी का जन्म 7 अक्टूबर 1924 ईस्वी को कबीर चौरा नामक स्थान जो वाराणसी में है वहां पर हुआ था। विजयादशमी के दिन हुआ था। 7 अक्टूबर 1924 ईस्वी को कबीर चौरा वाराणसी में विजयादशमी के दिन इनका जन्म हुआ था। निधन 5 नवंबर 1982 ईस्वी को इलाहाबाद में हुआ था। निधन से कुछ दिन पूर्व, कुछ माह पूर्व जो है इनको दिल का दौरा आया था और फिर 5 नवंबर 1982 को इलाहाबाद में निधन हो गया था। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में 1970 में रीडर के पद पर, फिर 1978 में प्रोफेसर बने इसी विश्वविद्यालय में। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में ही 1970 में रीडर बन गए थे और फिर 1978 में प्रोफेसर इसी विश्वविद्यालय में बने। इनका सब्जेक्ट अंग्रेजी साहित्य था। साही जी भाषण देने में सिद्धहस्त थे। साही जी भाषण देने में सिद्धहस्त थे। उन्नीस सौ उनसठ में तीसरा सप्तक में साही जी की 20 कविताएं प्रकाशित हुई थी। उन्नीस सौ उनसठ में जो तीसरा सप्तक प्रकाशित हुआ था अज्ञेय जी के संपादन में, तो उसमें विजयदेव-नारायण-साही जी की 20 कविताएं प्रकाशित हुई थी। मछली घर 1966 में प्रकाशित उनके जीवन काल में प्रकाशित एकमात्र कविता संग्रह है। यानी उनका निधन 1982 को हुआ था, उससे पहले 1982 से पहले उनकी एकमात्र पुस्तक प्रकाशित हुई थी मछली घर, जो एक कविता संग्रह था, 1966 में प्रकाशित हुआ था। और भी कविता संग्रह इनके प्रकाशित हुए हैं, आलोचना भी प्रकाशित हुई है, निबंध भी प्रकाशित हुए हैं, लेकिन वो उन्नीस से उन्नीस सौ बयासी के पश्चात जो है वो प्रकाशित हुए हैं। प्रश्न ये भी बनता है कि इनके जीवन काल में प्रकाशित एकमात्र पुस्तक जो है वो मछली घर है। इनकी कविताओं में लघु मानव का चित्रण किया गया है। साही जी की कविता, साही जी अपनी कविताओं में चित्रित मानव स्वयं उनके द्वारा परिभाषित लघु मानव का ही बिंब उपस्थापित करता है। यानी लघु मानव का चित्रण किया है इन्होंने और लघु मानव की उसमें अपनी परिभाषा भी इन्होंने दी है।
साखी उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित, संवाद तुमसे 1990 में प्रकाशित, ये इनके कविता संग्रह हैं जो मरणोपरांत प्रकाशित हुए हैं। आवाज हमारी जाएगी उन्नीस सौ पचानवे में प्रकाशित एक गीत और गजल संग्रह है। उनके द्वारा लिखे प्रारंभिक गीत और गजलों का संग्रह जो है आवाज हमारी जाएगी। इनकी मृत्यु उपरांत प्रकाशित काव्यात्मक पुस्तकें हैं, यानी साखी उन्नीस सौ तिरासी में, संवाद तुमसे 1990 में कविता संग्रह है, आवाज हमारी जाएगी इसमें गीत और गजलों का संग्रह है। लंबा निबंध है लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस, इलाहाबाद से प्रकाशित नई कविता में छपा। ये जो है ये एक लंबा निबंध है, लघु लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस, इलाहाबाद से प्रकाशित नई कविता में ये छपा था। शमशेर की काव्यानुभूति की बनावट इनका दूसरा निबंध है। शमशेर की काव्यानुभूति की बनावट इनका एक दूसरा निबंध है। आलोचना में भी इन्होंने लिखी है। आलोचना में जायसी उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित इनकी श्रेष्ठ आलोचनात्मक पुस्तक है। जायसी उन्नीस सौ तिरासी में प्रकाशित, जिसका प्रश्न भी जो है यूजीसी नेट में भी बहुत बार आ चुका है जायसी का। जायसी को कुजात सूफी कहा इसमें विजयदेव नारायण साही जी ने जायसी को कुजात सूफी जो है वो इसमें कहा है। साहित्य और साहित्यकार का दायित्व उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित, छठवां दशक उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित, साहित्य क्यों 1988 में प्रकाशित और वर्धमान और पतनशील उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित इनकी आलोचनात्मक पुस्तकें हैं। संपादन भी इन्होंने किया है। संपादन में आलोचना पत्रिका उन्नीस सौ तिरपन से अट्ठावन तक धर्मवीर भारती, डॉक्टर रघुवंश व ब्रजेश्वर वर्मा के साथ सह संपादन इन्होंने किया है। आलोचना पत्रिका का सह संपादन इन्होंने उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ अट्ठावन तक किया है। नई कविता पत्रिका अंक तीन से जगदीश गुप्त के साथ भी इन्होंने सह संपादन किया है। नई कविता पत्रिका का संपादन भी इन्होंने जगदीश गुप्त के साथ जो है वो किया है। साही जी ने अपनी कविताओं को आंतरिक एकालाप कहा है। साही जी ने अपनी कविताओं को आंतरिक एकालाप कहा है और ये इन्होंने मछली घर कविता संग्रह की भूमिका के अंदर लिखा है। मछली घर कविता संग्रह की भूमिका में ये लिखा है, कि उन्होंने अपनी ही कविताओं को आंतरिक एकालाप जो है उसकी संज्ञा दी है। सत्यप्रकाश मिश्र ने साही को कुजात मार्क्सवादी कहा है। सत्यप्रकाश मिश्र ने साही जी को कुजात मार्क्सवादी कहा है और नरेंद्र देव की प्रेरणा से ये सामंतवादी आंदोलन से भी जुड़े। ये इनका कृतित्व एवं व्यक्तित्व था। फिर मिलेंगे किसी अच्छे साहित्यकार के साथ, तब तक के लिए बाय।